हे गाइस, होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। जी हाँ, मैं हूं आपका एजुकेटर मिस्टर virendra singh और आप जुड़े हुए हैं इस यूट्यूब चैनल के साथ। सो, जैसा कि आप लोगों को पता था कि CSIR पहले ही ट्वीट करके जानकारी दे चुका था कि इस बार दिसंबर और जून का साइकिल जो है वो मर्ज होने वाला है। उसी के बारे में उन्होंने अब एक्चुअली में डेट जो है वो अनाउंस कर दिया। अभी सिर्फ उन्होंने अनाउंस किया था कि मर्ज जो एग्जाम होगा और जून के आसपास जो एग्जामिनेशन डेट जो है वो डिसाइड होगा। लेकिन अभी तक डायलेमा था कि आखिर वो डेट क्या होगा, किस तरीके से एग्जामिनेशंस होंगे, मर्ज होंगे कि नहीं होंगे। तो एनटीए ने और या कह सकते हैं कि CSIR NTA ने जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और Application Form को भी जो है वो स्टार्ट कर दिया है। जी हाँ, सो चलिए देखने की कोशिश करते हैं कि क्या नोटिफिकेशन में आया हुआ है। So whenever you can see that कि एक 10 मार्च को ये नोटिस जारी किया गया था। एक ज्वाइंट एग्जामिनेशन है CSIR UGC NET का, जैसा कि आप जानते हैं कि दो अथॉरिटीज इसको कंडक्ट करती हैं, CSIR और यूजीसी, और ये दिसंबर 2022 और जून 2023 दोनों को ही मर्ज करके एग्जाम लिया जा रहा है। इन्होंने एंड यहाँ पे नहीं बोला है, स्लैश मारा है, मतलब या की बात है, मतलब दोनों एक ही एग्जाम के तरीके से कंसीडर किए जा रहे हैं। ये ध्यान है कि यहाँ पे इन्होंने मर्ज की बात नहीं करी है, यहाँ पे स्लैश मतलब और की बात की गई है। So this examination will be like कि ये 2022 और 23 का एक ही एग्जाम हो रहा है। मर्जिंग जैसे कॉन्सेप्ट जिसको हम एज्यूम कर रहे थे कि सीट बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी, ऐसा कुछ यहाँ पे बात नहीं किया गया है, ये मेंशन आप देख सकते हैं। इसके अलावा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के ऊपर जब बात किया जाएगा तो ये joint CSIR UGC NET exam conduct कर रहे हैं। जैसा कि इन्होंने हर जगह पे यही मेंशन किया हुआ है कि ये जो कंडीशन है बेसिक तौर पे दिसंबर 2022 या 23 को जो है एक साथ एक ही टाइम पे लिया जा रहा है। ये एग्जामिनेशन जैसा आप जानते हैं कि जेआरएफ या लेक्चररशिप के लिए, जिसको कि इंडियन यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में परफॉर्म किया जाता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मोड में लिया जाएगा। ऑनलाइन Application Form का जो डेट है, website C S I R N T A, C S I R net N T A dot N I C dot in पे जो है आप जाके फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। 10 मार्च से जो है फॉर्म फिलअप स्टार्ट है और 10 अप्रैल तक 5 पी एम तक जो है फॉर्म का जो है फिलअप चलता रहेगा। इससे पहले ही आपको फॉर्म को भर लेना है, सो that कि ऐसा ना हो कि पता लगा इस डेट के बाद लास्ट में जो है आप करें तो फिर आपको लेट फी शायद देना पड़ सकता है। ठीक है, याद रहे कि last date for the payment of fee, कि फीस का पेमेंट जो है, एप्लीकेशन फीस का पेमेंट वो करीब करीब 10 अप्रैल के रात 11:50 पी एम तक है।
करेक्शन विंडो जो ओपन होगा, अगर कभी किसी भी वजह से आपके फॉर्म में कोई गलती जो है वो हो जाती है तो करेक्शन विंडो जो ओपन होगा वो 12 अप्रैल से लेके 18 अप्रैल के बीच में है। ये डेट भी मेंशन यानी नोट कर लीजिएगा, क्योंकि अगर कभी आपसे कोई गलती हो जाती है तो इसी दौरान जो है करेक्शन विंडो ओपन होगा और आप जो है अपने इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन को करेक्ट कर सकते हैं। डेट ऑफ एग्जामिनेशंस जो रखा गया है वो सिक्स सेवन एट जून को रखा गया है, यानी छह सात और आठ जून को जो है एग्जामिनेशन होने वाला है CSIR NET का। जैसा कि आपको पता है मोड ऑफ एग्जाम एग्जाम जो होगा वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के तौर पे माना जाता है और ड्यूरेशन ऑफ एग्जाम जो होगा वो 180 मिनट यानी तीन घंटे का होगा। Pattern of exam objective type with MCQs और जो टोटल टेस्ट पेपर्स अगर यहाँ पे कंसीडर किए जाए तो वो कौन-कौन से टेस्ट पेपर्स है, वो आपके that is chemical sciences, earth sciences, atmospheric, ocean and planetary sciences, life sciences, mathematical sciences, physical sciences जो है इस फॉर्म में। मीडियम ऑफ द पेपर इस बार भी इन्होंने बाइलिंगुअल बोला है। पिछली बार जो है कई दफा जो है कई चीजें नोटिस या कई स्टूडेंट्स ने जो है आवाज भी उठाई थी कि नहीं बाइलिंगुअल में काफी दिक्कत हो रही थी। कई सारे एजुकेटर्स या कई सारे टीचर्स, कई सारे यूट्यूब चैनल्स पे लोगों ने इसके बारे में बोला कि एक साथ बाइलिंगुअल होना थोड़ा सा गड़बड़ है और रीडेबिलिटी में जो है थोड़ी सी दिक्कतें आ रही हैं, लेकिन फिर भी शायद इस बार भी बाइलिंगुअल मतलब इंग्लिश और हिंदी एक साथ ही आने वाला है। तो आप लोगों के लिए प्रायर सजेशन यह है कि अभी से तैयार हो जाइए और इंग्लिश और हिंदी वाले जो प्रीवियस पेपर्स हैं उनको पढ़ने की हैबिट डालिए, उनको प्रॉपर डाउनलोड करिए और उनको पढ़ने की हैबिट डालिए कि अगर एक ही क्वेश्चन में एक लाइन इंग्लिश और उसके नीचे हिंदी लिखा हुआ आ रहा है तो आप कैसे रीड आउट करेंगे, ठीक है। सो ये सब चीज़ों के लिए जो है आपको पहले से ही तैयार होना जरूरी है। बाकी जो कोर्स कोड है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज है, पैटर्न ऑफ क्वेश्चन पेपर्स, इन सभी को आप इस वेबसाइट के इंफॉर्मेशन बुलेटिन से देख सकते हैं। साथ में जो भी अपीयर होना चाहते हैं C S I R U G C NET examinations के लिए, वो लोग अपीयर हो सकते हैं ऑनलाइन सी और अप्लाई कर सकते हैं C S I R net N T A dot N I C dot in पे। याद रहे कि आप कोई भी क्लैरिफिकेशंस के लिए अगर आपके मन में कोई भी डाउट आता है तो आप एन टी ए के हेल्प डेस्क जो C S I R net at the rate N T A dot A C dot in पे जो है या इस गिवन नंबर पे कॉल करके अपनी क्वेरी या कोई भी क्लैरिफिकेशंस के लिए आप कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। So these are the informations. Informations के बाद कुछ और चीजों के साथ मैं आगे आपके साथ जुड़ा रहूँगा कि आखिर कैसे फॉर्म जो है फिलअप करना है, क्या-क्या और भी इंफॉर्मेशन बुलेटिन में क्या-क्या स्पेसिफिक चीजें दी गई हैं, उन सभी चीजों के ऊपर हम बात करने की कोशिश करेंगे। लेकिन जाते-जाते एक छोटी सी चीज मैं यही सजेस्ट करूँगा कि एग्जामिनेशन के पैटर्न में ज्यादा कुछ चेंजेस नजर आने वाला नहीं है और जो एग्जामिनेशन का पैटर्न पहले था लगभग वही पैटर्न अभी भी मेंशन किया जा रहा है। मतलब कुल मिला जुला के बात इतनी सी है कि तैयारी अपनी भरपूर करना शुरू कर दीजिए और बाइलिंगुअल मोड यानी कि इंग्लिश और हिंदी मोड के लिए तैयार रहें।
नए क्वेश्चंस यानी नए एब्सर्ड क्वेश्चंस या out of the box questions के लिए भी रेडी रहे। सो एट द एंड मैं यही कहूँगा, don't prepare for the don't prepare for the best, be prepared for the worst. अगर आप वर्स्ट के लिए तैयारी करेंगे सो शायद बेहतर तरीके से एग्जाम को टैकल कर पाए। Will, uh, will see you in the next video. Till then, bye bye, take care and all the best.